डीजल और पैट्रोल के दामों में हो रही लगातार व्रद्दी ने लोगों की जेब पर भारी मार की है पैट्रोल ये मूल्यों पर व्रद्दी पर क्या कहते हैं आपड़ के लोग जानते हैं उनके विचार डीजल पैट्रोल के दामों में लगातार व्रद्दी हो रही है सरकार की उन पूझी पतियों को डारेट फाइदा पहुचाने के लिए है और इसमें गरीब तबका मद्यम वर्ग लगातार पिस रहा है किसान जो खेती में डीजल का इस्तमाल करता है जो मद्यम वर्ग नौकरी पर जाने के लिए मोटर साइकल में तेल का इस्तमाल करता है उसकी जेप पर भारी मार पड़ रही है 1983 में पहली बार लीजल की कीमत शूनने पर पहुची थी बैरल की कीमत शूनने पर पहुच गई थी परनतू ये इस्तिती उस वकत भी देखने को नहीं मिली थी पिछले छ शे सालों में उत्पाद शुल्क के नाम पर इस सरकार ने बीस लाक करोड अरजित किये हैं लेकिन उसका कोई भी फाइदा मद्यम वर्ग गरीब वर्ग को देखने को मिलने को नहीं मिल रहा है जहां तक बात टेल और डीजल की है ये बहुत मामूरी बात नहीं है ये एक ऐसी चीज़े जिस पर हिंदुस्तान बहुत अधिक अपनी विदेशी मुद्रा खर्च करता है आज उसे जब से ये इनका स्वभग था आज गौर्णमेंट का कि जिस समय इनके हाथ में सब्ता आई एक दम डीजल के या पैट्रल के दाम इतनी नहीं चले गए इंटरनेशनल कि उसका ये बैनिफिटर अगर चाहते तो बहुत मुचाईप उख्रा सकते थे मनमौन सिंग ने गवर्मेंट ने तब ये तेल के कीमत बहुत हाई थी तब भी हिंदुस्तान की अर्थिदस्ता को एक बनाए रखा लेकिन ये बावजुद इसके की इंटरनेशनल नेविल पर जो तेल के दाम कम हुए ये अर्थिदस्ता को उसका प्रियोग अपनी अर्थ में 10 रुपे किलो दस रुपे लीटल नों बढ़ा रिया है इस इनकी कथनी और करनी में कितना फरक आ गया आज लोगदान के ठैमे में किसान परेसान है वेपारी परेसान है और सरकार अपना पेड़ भड़ने में लगी हुए मेला इनसे बारबार कहना है जिस प्रकार से आ और महंगाई दिन पर दिन बढ़ती जा रही है पैट्रोल डीजल के रेटों ने लोगों की कमर तोड़ रखी है हर वर्क का लोग परेशान है किसान परेशान है मस्तूर भाई परेशान है कि पैट्रोल डीजल की कीमत इसकदर बढ़ा दे गई है इस सरकार में इस सरकार का दा झाल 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 झाल